दोस्तों, आज हम बनाएँगे आलू और अंडे के साथ बहुत ही बेहतरीन सी स्नैक जिसे आपने कभी शायद ही ट्राई किया होगा। इसे आप पाव के अंदर रखकर बर्गर के जैसा सर्व करें या फिर एज it is सर्व करें। बहुत ही टेस्टी रेसिपी है दोस्तों। चलिए आज की इस रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। Hi friends, welcome back to my channel sony's kitchen, जहां पर आप देखेंगे अपने मनपसंद की स्वादिष्ट रेसिपीज। तो देर किस बात की, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक करें। वीडियो देखने के बाद आपको रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। इस रेसिपी को बनाने के लिए हमें चाहिए तीन बड़े साइज़ के आलू। आलू को उबाल कर ठंडा करने के बाद मैंने इसे छील कर ले लिया है। अब हम आलू को ग्रेट कर लेंगे या फिर आप हाथ से तोड़कर स्मैश भी कर सकते हैं। आलू को ग्रेट कर लेने के बाद फिर से हम थोड़ा सा हाथ से मसलते हुए इसे सॉफ्ट कर लेंगे, जिससे आलू में कोई पार्टिकल नहीं रहेगा। अब हम एक मीडियम साइज़ का गाजर लेकर घिस करके इसमें डाल देंगे। इसी के साथ एक बड़ा चम्मच घिसा हुआ लहसुन डालेंगे। एक छोटी चम्मच ऑरिगेनो या फिर मिक्स्ड हर्ब्स डाल दे। दो हरी मिर्च बारीक काट कर डालेंगे। एक छोटी चम्मच डालेंगे चिली फ्लेक्स, ये होममेड है। स्वाद के अनुसार नमक और दो बड़े चम्मच कटा हुआ हरा धनिया। यहाँ पर मैं ले रही हूँ आधा कप मोज़रेला चीज़, आप चाहे तो प्रोसेस चीज़ भी ले सकते हैं। इसी के साथ दो बड़े चम्मच कॉर्नफ्लावर या फिर अरारोट ऐड करेंगे और अच्छे से मिलाते हुए एक डो जैसा इसे बनाकर रेडी करेंगे। अब हम इसे थोड़ी देर के लिए साइड में रख देंगे। तब तक हम इसके लिए एक डिप रेडी करेंगे। दो बड़े चम्मच मैदा, दो बड़े चम्मच कॉर्नफ्लावर लेंगे। इसमें एक चौथाई कप पानी डालकर अच्छे से मिला लेंगे, जैसे इसमें कोई गुठलियाँ ना रह जाए। अब आप देख सकते हैं इसमें कोई भी लम्ब्स नहीं है। अब हम इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक, एक चौथाई छोटी चम्मच काली मिर्च का पाउडर और एक और बार अच्छे से इसे मिला लेंगे। और ये डिप हमारा रेडी हो चुका है, इसे भी साइड में रखते हैं। अब हमें जो इंग्रेडिएंट चाहिए वो है उबले हुए अंडे। पाँच अंडों को मैंने उबाल कर लिया है। इसे ठंडा होने के बाद इस तरीके से पीसेस में कट कर लेनी है। और ये अंडे के पीसेस को हम हमारा स्नैक्स में यूज़ करेंगे और कैसे यूज़ करना है चलिए आगे देखते हैं। हमारा जो आलू का डो हमने रेडी किया था उसका एक छोटा सा पोर्शन लेंगे और इस तरीके से फैला देंगे। फिर जो हमारा अंडे का पीस है उसे बीचों बीच रखेंगे और इसे पैक करेंगे। अब इस तरीके से रेडी करके रखेंगे। जो भी ये स्नैक खाएगा बीच में अंडे का सरप्राइज देखकर इम्प्रेस होगा। अब मैं एक और बनाकर दिखाती हूँ। ये देखिए, आलू का डो को हमें लेकर फैला देना है हाथ में और बीच में अंडे का पीस रखकर पैक कर लेना है। हाथों को ऑयल से ग्रीस कर लीजिए जिससे ये चिपकेगा भी नहीं। और इस तरीके से मैंने सारे कटलेट्स हमारे रेडी कर लिए हैं। इसे हम 10 मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे।
कटलेट्स के ऊपर एक क्रंची सा लेयर देने के लिए हमें चाहिए कुछ बारीक सेवैया, जिसको मैंने चूरा बना कर लिया है, इसे वर्मिसली भी कहते हैं। या फिर आप ले सकते हैं कॉर्नफ्लेक्स, इसका भी आप चूरा बना कर ले लीजिए। या फिर आप ब्रेड क्रम्स भी यूज़ कर सकते हैं, आपके पास इन तीनों में से जो अवेलेबल है वो ले लीजिए। मैं आज इसे भी यूज़ करूँगी और कॉर्नफ्लेक्स भी यूज़ करूँगी। अब हम एक एक करके कटलेट लेंगे, डिप के अंदर डुबो देंगे, फिर इसे निकाल कर सेवैया या फिर कॉर्नफ्लेक्स की कोटिंग दे देंगे कुछ इस तरीके से। इससे क्या होगा ना, सेवैया हो या फिर कॉर्नफ्लेक्स या फिर ब्रेड क्रम्स, इसकी मॉइस्चर को ऑब्जर्व कर लेगा और फ्राई होने के बाद एक बहुत ही अच्छी क्रिस्पीनेस या क्रंचीनेस देगा। अगर मुझे पूछेंगे तो स्पेशली मुझे सेवैया की कोटिंग अच्छी लगती है, इससे बहुत ही अच्छी एक क्रंचीनेस आती है। और ये सेम प्रोसेस से हम कॉर्नफ्लेक्स भी इसके ऊपर कोट करेंगे। आप इस तरीके से इसे रेडी करके फ्रीज़र में स्टोर करके रख सकते हैं जिपलॉक बैग में, और जब चाहे तब फ्राई भी कर सकते हैं। वन वीक तक आप इसे स्टोर कर सकते हैं फ्रीज़र में। अब ये कटलेट्स फ्राई होने के लिए रेडी हो गया है। अब हम ये कटलेट्स को फ्राई करेंगे। तेल भी गर्म हो गया है, फ्लेम को मैंने हाई पर रखा है। हाई फ्लेम पे हम ये कटलेट्स को फ्राई करेंगे। अगर आपकी गैस की फ्लेम बहुत ज़्यादा तेज़ है तो आप मीडियम फ्लेम पे भी इसे फ्राई कर सकते हैं, क्योंकि इनमें हमने जो भी चीज़ें यूज़ की सारी चीज़ें पकी हुई है तो ज़्यादा देर नहीं लगेगा इसे फ्राई करने के लिए। बहुत ही जल्दी फ्राई होकर रेडी हो जाता है। बस एक तरफ जब अच्छी क्रिस्पीनेस आ जाए तब हम इसको पलट लेंगे। एक अच्छे गोल्डन कलर आ जाने पे हमें पलट लेनी चाहिए। फिर दूसरी तरफ भी उसी तरीके से फ्राई करेंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये कटलेट्स में से कुछ रेडी हो चुके हैं, तो चलिए इसे निकाल लेते हैं। और इसी तरीके से बाकी बचे हुए कटलेट्स को भी हम फ्राई कर लेंगे। और ये देखिए हमारे कटलेट्स रेडी हो चुके हैं। इसे आप बर्गर की टिक्की के लिए यूज़ कर सकते हैं या फिर पाव के अंदर डालकर सर्व कर सकते हैं, या फिर ये एज it is भी बहुत अच्छी लगती है। कटलेट्स ग्रीन चटनी के साथ बहुत ही अच्छा जाता है। आप इसे ग्रीन चटनी और थोड़ी सी सलाद के साथ सर्व करें और इस रमज़ान में मेरी ये रेसिपी को इफ्तार के लिए ज़रूर ट्राई करें और मेरे साथ अपना फीडबैक ज़रूर शेयर करें। चलिए दोस्तों, अब हम ये कटलेट को काट करके भी देख लेते हैं। देखिए बाहर से ये कितनी क्रिस्पी है, अंदर से एकदम सॉफ्ट और चीज़ी। बीच में जो एग की सरप्राइज है ना, वो बहुत इंटरेस्टिंग बनाती है इस रेसिपी को। आप अपने बच्चों की इवनिंग स्नैक्स के लिए इसे ज़रूर ट्राई करें। और अगर रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। चैनल में न्यू है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक करें। फिर मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care. Video देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।